आप सभी को जय मसी की, दबाइबिल पुष्ण में आपका स्वागत है, हमारा आज का वचन है, भाजन सहीता 21 हे यहुआ, तेरी सामर्थ से राजा आनंदित होगा, और तेरी किये हुए उध्धार से वह अती मगन होगा, तुने उसके मनोरत को पूरा किया है, और उसके मुग की विंती को तुने अस्विकार नहीं किया, क्योंकि तु उत्तम आशिशे देता हुआ उससे मिलता है, और तु उसके सिर पर कुंदन का मुकुट पहनाता है, उसने तुझसे जीवन मांगा, और तुने जीवन दान दिया तुने उसको युगान युग का जीवन दिया है तेरे उध्धार के कारण उसकी महीमा अधिक है तु उसको वैभव और आश्वरी से आभूशित कर देता है क्योंकि तुने उसको सरवदा के लिए आशिशित किया है तु अपने सम्मुख उसको हर्श और आनंद से भर देता है क्योंकि राजा का भरोसा यहुवा के उपर है और परंप्रधान की करुणा से वह कभी नहीं टलने का तेरा हाथ तेरे सब शत्रों को ढून निकालेगा तेरे दाहिना हाथ तेरे सब बैरियों का पता लगा लेगा तु अपने मुख के सम्मुख उन्हें जलते हुए भटे के समान जलाएगा यहुवा अपने क्रोध में उन्हें निगल जाएगा और आग उनको भस्म कर डालेगी तु उनके फलों को प्रित्वी पर से और उनके वंश को मनुश्यों में से नश्ड करेगा क्योंकि उन्होंने तेरी हानी ठानी है उन्होंने ऐसी युक्ति निकाली है जिसे वे पूरी न कर सकेंगे क्योंकि तु अपना धनुश उनके विरुत चढ़ाएगा और वे पीठ दिखा कर भागेंगे हे यहोवा अपनी सामर्थ में महान हो हम गागा कर तेरे पराकरम का भजन सुनाएंगे